Question number 5 को देखो, बहुत जल्दी हम circular motion के सारे क्वेश्चन कर देंगे। 11th वालों आप लोगों की बहुत शिकायत है मुझसे कि सर आप 11th की sl arora complete कराओ। भाई एसएल तो छोड़ो, एसएल तो होगी 100%, लेकिन साथ में प्रदीप भी लगवाएंगे आप लोगों की, एससी वर्मा भी लगवाएंगे आप लोगों की। प्रैक्टिस तो दमदार करनी है आप लोगों के लिए। चलो इस वाले क्वेश्चन को देखो, क्वेश्चन नंबर 5 के अंदर सॉल्यूशन यहाँ पर लिख दो। आपसे कह रहा है the angular velocity of a particle moving along a circle of radius 50 centimetre is increased. ये बढ़ गई, पहले हल्के हल्के थी फिर बढ़ गई, लेकिन ऐसा करने में जो टाइम लगा कितना लगा, 5 मिनट लगा। कह रहा 5 मिनट में उसकी जो एंगुलर वेलोसिटी थी वो बढ़ गई, 100 रिवॉल्यूशन पर मिनट से 400 रिवॉल्यूशन पर मिनट तक पहुंच गई। रिवॉल्यूशन पर मिनट फ्रीक्वेंसी होती है ना, ये RPM revolution per minute ही फ्रीक्वेंसी है। तो पहले हल्के हल्के घूम रहा था ऑब्जेक्ट, फिर तेजी से घूमना शुरू कर दिया। तो जब ऑब्जेक्ट जो है सर्कुलर पाथ पर अपनी एंगुलर वेलोसिटी चेंज करता है, तो चेंज करने की वजह से उसके पास एक एंगुलर एक्सेलरेशन आ जाता है। तो सोने पे सुहागा हमसे यही कह रहा कि एंगुलर एक्सेलरेशन बता दे, तो बता देंगे हम। Since we know that, first part solve कर रहे हैं। एंगुलर एक्सेलरेशन जिसको अल्फा कहते हैं, ये होता है चेंज इन एंगुलर वेलोसिटी। जिस तरह से लीनियर एक्सेलरेशन होता है change in linear velocity upon time, उसी तरीके से एंगुलर एक्सेलरेशन होता है change in angular velocity upon time. तो चेंज इन एंगुलर वेलोसिटी का मतलब हो गया final angular velocity upon initial, sorry minus initial angular velocity. तो ये एंगुलर वेलोसिटी में चेंज हो गया अपॉन टाइम, कितने टाइम में हुआ देख लेते हैं। अब एंगुलर वेलोसिटी जो होती है ओमेगा, ये होती है 2 pi into f, 2 pi into frequency. तो ये हो जाएगी फाइनल फ्रीक्वेंसी माइनस ये हो जाएगी इनिशियल फ्रीक्वेंसी अपॉन टाइम। ऐसे चल रहा है, दोनों में से 2 पाई कॉमन ले लो, 2 पाई अपॉन टी ऐसे रहेगा, 2 पाई अपॉन टी ऐसे ही रहेगा, और ये हो जाएगा F2 minus के F1। अब मुझे एक बात बताओ, ये फ्रीक्वेंसी है 2 पाई अपॉन टी, टी कितना है जल्दी से बताओ, 5 मिनट, मिनट ये 5 मिनट है तो 5 मिनट में ही रहने दो। क्यों रहने दो 5 मिनट में? 5 मिनट में ही रहने दो इसको, क्यों रहने दो? चलो 5 मिनट को हाथों हाथ सेकंड में कन्वर्ट करो, ख़त्म कहानी, छोड़ो। फ्रीक्वेंसी, फ्रीक्वेंसी आपको दे रखी है कितनी, 100 हो गई, 100 से 400 हो गई, लेकिन ये RPM है, रिवोल्यूशन पर मिनट है, इसको RPS में कन्वर्ट करने के लिए आपको 60 से डिवाइड करना ही पड़ेगा। ये रिवोल्यूशन पर सेकंड बन गया। तो फाइनल माइनस इनिशियल, इनिशियल कितना था 100 डिवाइडेड बाय 60, ठीक है भाई। अब देखो कुछ कट रहा है क्या? यस, इससे काटेंगे 30 बार चला जाएगा, 5 3 15, पाई अपॉन 150, ये कितना हो जाएगा, 1 0 से 1 0 कटा, 1 0 से 1 0, नीचे 6 है, 40 में 10 निकालेंगे 30 डिवाइडेड बाई 6, यहाँ पर सही करके दिखा दो। और अल्फा is equal to आपके पास निकल कर आ जाएगा पाई अपॉन 150 ब्रैकेट 30 अपॉन 6, 30 डिवाइडेड बाई 6, 6 से काटेंगे तो 6 पंजे 30, 5 तिया 15, तो अल्फा is equal to हो जाएगा pi upon 30 radian per second square. ये आपसे एंगुलर एक्सेलरेशन पूछ रहा था, बड़े प्यार से आपने एंगुलर एक्सेलरेशन बता दिया। सेकंड वाले पार्ट में आपसे कह रहा है लीनियर एक्सेलरेशन, ये गजब हुआ है भाई, गजब हुआ। लीनियर एक्सेलरेशन, लीनियर एक्सेलरेशन इसको बोलते हो ए is equal to होता है आर अल्फा। लीनियर एक्सेलरेशन होता है आर टाइम्स अल्फा का। आर की वैल्यू कितनी है दे रखा है यहाँ पर, देखो हमसे कह रहा है सर्कल 50 सेंटीमीटर का सर्कल है, तो 50 सेंटीमीटर को मीटर में कन्वर्ट करने के लिए 100 से डिवाइड। अल्फा कितना है पाई अपॉन 30, कितना है पाई अपॉन 30, ठीक है। 1 0 से 1 0 खत्म हो गया, 5 और ये है 100, तो 5 दूनी 10 ये आ जाएगा। और 3 की मल्टीप्लाई जब मैं करूँगा भाई 20 के साथ, तो 3 दूनी 6, आपके पास वैल्यू आ जाएगी पाई अपॉन जल्दी से पाई अपॉन 20 से 60, पाई अपॉन 60, ये आ जाएगा metre per second square, metre per second square में आ जाएगा। किस में आ जाएगा, मीटर पर सेकंड स्क्वायर में, ठीक है। अब देखो आंसर दे रखा है 5 पाई अपॉन 3, लेकिन ये सेंटीमीटर पर स्क्वायर में दे रखा है, किसमें, सेंटीमीटर पर स्क्वायर में। अगर इसको मैं मीटर में कन्वर्ट करूँगा तो एक सेंटीमीटर के अंदर कितने मीटर होते हैं, 100 से डिवाइड, 5 से काटोगे तो 5 दूनी 10, 20 से 60, तो पाई अपॉन 60 आ रहा है ना, आ रहा, बिल्कुल वही हमारा है, ठीक है। कुछ टफ नहीं है, ईजी है। देखो आप लोगों के लिए इतनी मेहनत की जा रही है, पसीना आ रहा है भाई, और फ्री ऑफ कॉस्ट पढ़ाया जा रहा है आपको ऑनलाइन सारा का सारा कंटेंट। तो आप लोग यार डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रखा फ़ोन पे का, लिंक नहीं है वहाँ पर, डायरेक्ट फ़ोन पे नंबर है, तो आप जो भी 2-4 रुपये 10-5 रुपये अगर दे देंगे आपका कुछ नहीं जाएगा। अगर आप लोगों को डाउट्स क्लियर हो रहे हैं तो आप लोग भी कहीं ना कहीं किसी दूसरे बंदे की मदद करो। इनिशियल स्टेज में है अभी हम लोग, इनिशियली कोई ज़्यादा खास अर्निंग नहीं होती है यूट्यूब से, मेहनत बहुत ज़्यादा है, तो आप लोग support कर दिया करें ताकि हम लोगों को मोटिवेट या फिर हम लोग लगातार मोटिवेशन के अंदर रहें। Thank you so much. बस आप लोग प्यार कीजिएगा, वीडियो शेयर कर दें।